Question five question five को अगर हम देखें तो हम इस स्टेटमेंट को यानी कि इस तरह के क्वेश्चन को क्वेश्चन नंबर थर्ड भी हमने ऐसा ही एक क्वेश्चन करा था। तो इस क्वेश्चन में ये लिखा गया है is it possible to design a rectangular park एक ऐसा रेक्टेंगुलर पार्क हमें डिज़ाइन करना है जिसकी लेंथ एल हो ब्रेड्थ बी हो, जिसका एरिया तो आए 400 मीटर स्क्वायर लेकिन पेरीमीटर आए 80 मीटर। सो पेरीमीटर किसी भी एक रेक्टेंगल का होता है L plus B whole multiplied by two ये आना चाहिए 80 के इक्वल एंड एरिया आना चाहिए यानी कि L मल्टीप्लाइड बाय बी आना चाहिए 400 मीटर स्क्वायर के इक्वल। तो अगर हम देखें तो ये एक बहुत सिंपली क्वेश्चन हमारा सॉल्व हो जाएगा। हमें क्या करना है, इस वाली पहली वाली जो पेरीमीटर वाली इक्वेशन हम फॉर्म कर रहे हैं इसे थोड़ा सा चेंज कर लेना है। तो ये इक्वेशन हमारी हो जाएगी like two L plus two B equal eighty और पूरी इक्वेशन को टू से डिवाइड कर देंगे तो L plus B equal forty, यानी कि लेंथ प्लस ब्रेड्थ अगर हम करते हैं तो ये फोर्टी आता है। तो यहाँ से हम लेंथ की वैल्यू भी डिटरमाइन कर सकते हैं। एल हो जाएगा यहाँ से हमारे पास फोर्टी माइनस बी, और इस लेंथ की वैल्यू को जो हमने यहाँ से फाइंड करी है इसे हम इस ऊपर वाली इक्वेशन में पुट कर देंगे तो हमारे पास आ जाएगा like forty minus B multiplied by B equal four hundred, और ये आएगा हमारे पास forty B minus B square equal four hundred, और इसे हम जब चेंज कर लेंगे थोड़ा सा तो ये आ जाएगा B square minus forty B plus four hundred equal zero. ये हमारी एक Quadratic Equation फॉर्म हो चुकी है और इस Quadratic Equation को हम बहुत इजीली सॉल्व भी कर लेंगे। बहुत मेथड्स हैं इन Quadratic Equations को सॉल्व करने के, हम किसी भी एक मेथड से इसे सॉल्व कर लेंगे तो जो b की हमारे पास वैल्यू आएगी यहाँ से वो वैल्यू हमारे पास आ जाएगी जब हम इस Quadratic Equation को सॉल्व करेंगे। दैट इज़ जब एक तरह से हम इसे क्वाड्रेटिक फॉर्मूले में पुट कर देंगे ए बी सी मान के, तो वहाँ से जो b की वैल्यू आएगी हमारे पास वो आएगी ट्वेंटी। सो b हमारे पास यहाँ से ट्वेंटी हो जाएगा और हमें पता है कि अगर b ट्वेंटी है तो l भी हम फाइंड आउट कर सकते हैं, क्योंकि l प्लस बी फोर्टी के इक्वल आना चाहिए और अगर b ट्वेंटी आ चुका है तो यहाँ से l भी ट्वेंटी के इक्वल आ जाएगा। तो एक तरह से हाँ ये रेक्टेंगल तो है लेकिन ये स्क्वायर भी है। सो, बहुत इजीली इस टाइप के क्वेश्चन को हम सॉल्व कर सकते हैं, बस हमें Quadratic Equations फॉर्म करनी है। Quadratic Equations पर ही इस टाइप के क्वेश्चंस डिपेंड करते हैं।